Hi friends, welcome back to my channel. मैं हूँ ललिता और आपका हमारे चैनल D LALItasingh में स्वागत है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो आज बनाते हैं दही भल्ले, Instant dahi bhalla बनाते हैं जो कि 10 से 15 मिनट में बनकर रेडी हो जाएंगे। ये यूपी की बहुत ही फेमस दही भल्ले हैं और ये इसे हम दही फुल्की भी कहते हैं। तो देर ना करते हुए चलिए आज बनाते हैं बेसन के दही भल्ले। बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो चलिए अपनी किचन की तरफ चलते हैं। बेसन की फुल्की, बेसन के दही भल्ले बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए बेसन। तो यहाँ मैंने लगभग एक कटोरी बेसन ले लिया है, जिसको मैंने चलनी की मदद से अच्छे से छान लिया है ताकि जो बड़ी-बड़ी गांठें या कुछ भी होता है वो छनकर अलग हो जाएगा। तो ये मैंने दूसरे बर्तन में निकाल लिया है लगभग एक कटोरी और उसमें टेस्ट के अनुसार डाल दिया है नमक और चुटकी भर हींग डाल दिया है और थोड़ा-थोड़ा पानी करके हम इसको अच्छे से घोल बनाकर रेडी कर लेंगे। ज़्यादा पतला घोल तैयार नहीं करना है, ये इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए जब हम गिराएं तो बिल्कुल पकौड़ी की तरह ये बिल्कुल गिरे। तो बस इतना ही हमें रेडी करना है। तो चलिए अब हम गैस पर रखते हैं तेल को और तेल को हम अच्छे से गर्म करते हैं बिल्कुल धीमी आंच पर। धीमी आंच पर तेल को गर्म करना है और फिर उसके बाद छोटी-छोटी पकौड़ियाँ हम तेल में डाल देंगे और उलट पलट करके अच्छे से पका लेंगे। तो एक तरफ ब्राउन हो गया है, अब हम इसको पलट लेंगे अच्छे से और पलटने के बाद दूसरी तरफ भी पलट लेंगे। ये लगभग 2 से 3 बार प्रोसेस करना है और ये पककर बहुत अच्छे से रेडी हो जाएगी। और चलिए बेसन की पकौड़ियों को हम तेल से अलग कर लेते हैं। इसी तरह दूसरा प्रोसेस भी कर लेंगे और सारी पकौड़ियाँ हमारी बनकर रेडी हो गई हैं। तो ये देखिए घोल ऐसा तैयार किया, देखिए बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट बेसन की पकौड़ी बनी है, जिसको हम फुल्की भी कहते हैं। तो ये देखिए मैंने खोल के भी दिखा दिया है और इसको अब देखिए हम कट करके भी दिखाते हैं। देखिए कितनी सॉफ्ट से चाकू से कट गया है और इसकी अंदर की जो सॉफ्टनेस है और जाली जैसे बनी होती है, जैसे हम केक बनाते हैं ना, केक में बिल्कुल स्पॉन्ज और जाली पड़ जाती है ना, बिल्कुल वैसे ही ये पकौड़ी बनकर रेडी हुई है। तो चलिए पकौड़ियाँ तो बनकर रेडी हो गई हैं, चलिए अब दही भल्ले बनाकर रेडी करते हैं। तो ये मैंने आधी कटोरी दही ले ली है, उसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है और फिर उसके बाद कुछ चटपटा करने के लिए कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यह मैंने धनिया पाउडर लिया है, गरम मसाला लिया है, थोड़ी सी काली मिर्च ली है और चुटकी भर लिया है रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा टेस्ट के अनुसार नमक और काला नमक। आप चाहें तो इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और बस उसको हम अच्छे से हम चला देंगे दही को और फिर जो पकौड़ियाँ बनकर रेडी हुई थी उसको हम दही में डाल देंगे और चला देंगे ताकि जो दही है पकौड़ियों में अच्छे से भर जाए। और बस उसके बाद ऊपर से थोड़ा सा मसाला डाल देंगे, मैजिक मसाला। ये हमारी दही फुल्की, दही भल्ले बनकर रेडी हो गए हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।